Hello friends, welcome back. इस वीडियो में हम permutations and combinations टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe to our channel and press the bell icon for the latest update. तो चलिए शुरू करते हैं। सो, जब भी हम इन दो टॉपिक्स की बात करते हैं तो हमें सबसे पहले जो वर्ड सुनने को मिलता है वो है काउंटिंग। दैट्स मीन्स कि permutation and combination is a type of counting, but ये इतना भी इजी नहीं कि आपने यहाँ पे कुछ लाइंस ड्रॉ कर दिए और लिख दिए there are how many lines and you say that there are five lines, ठीक है। सो, ये समझने के लिए आप इस तरह भी समझ सकते हो कि permutation and combination एक अपडेट वर्जन है काउंटिंग का। सो, इसे समझने के लिए हम कंसिडर करते हैं कि आपका कोई एक रेस्टोरेंट है और आपके रेस्टोरेंट में चार टाइप के ड्रिंक्स है। सपोज़ कि तीन टाइप के जूस है, J one, J two, J three and दो टाइप के मिल्कशेक है, M one and M two. And कोई कस्टमर आके आपको कहता है कि I want some drinks. So अब कस्टमर ने आपको कहा है कि I want some drinks, उसे पीने के लिए कुछ चाहिए। तो आपके पास उसे देने के लिए पांच ऑप्शन है। या तो आप उसे जूस जे वन दे सकते हो, या जूस जे टू दे सकते हो, या जूस जे थ्री दे सकते हो, या तो आप उसे दे सकते हो मिल्क शेक एम वन या फिर मिल्क शेक एम टू। सो आपके पास ऑप्शन है और के लिए, या तो आप उसको कोई भी एक जूस दे सकते हो या तो कोई भी एक मिल्क शेक दे, दे, दे सकते हो। ये कस्टमर के सेंटेंस पे डिपेंड करता है, ठीक है। सो, जब भी आपको आपके आंसर में और मिलता है, दैट्स मीन कि ऑप्शन मिलता है आपको, या तो ये या फिर वो, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको एडिशन करना होगा। सो, आपके पास कितने ऑप्शन है यहाँ पे, तो आप उसे जूस जे वन दे सकते हो या फिर जे टू दे सकते हो या फिर जूस जे थ्री दे सकते हो, या फिर आप उसे मिल्क शेक दे सकते हो एम वन या फिर एम टू दे सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास टोटल फाइव वेव्स है, ठीक है।
तो ये हो गया एडिशन के लिए। अगर कस्टमर ने कहा कि उसे कुछ जूस चाहिए, सॉरी ड्रिंक्स चाहिए लेने के लिए, देन अगर कस्टमर आपसे कुछ और कुछ माँगता है, दैट्स मीन कि वो कहता है कि I want a juice and a milk shake, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, कस्टमर ने आपको जूस भी मांगा है और मिल्क शेक भी मांगा है। सो, आपके पास जूस है J one, J two, J three और मिल्क शेक है M one and M two. So customer को आपको देना है एक जूस देना है और एक मिल्क शेक देना है। तो आप क्या करोगे, आप जूस जे वन के साथ में मिल्क शेक एम वन दे सकते हो या फिर इसके साथ में आप मिल्क शेक एम टू दे सकते हो। या तो फिर आपके पास सेकंड कंडीशन है, या तो आप जे टू जूस के साथ एम वन मिल्क शेक दे सकते हो या फिर जे टू जूस के साथ आप एम टू मिल्क शेक दे सकते हो। उसी तरह से आप जे थ्री जूस के साथ भी कर सकते हो। ओके, तो अब यहाँ पे जो कंडीशन है एंड की कंडीशन है, ठीक है। तो जब भी आपको क्वेश्चन में आपके एंड की कंडीशन आएँगी तो आपको वहाँ पे मल्टीप्लाई करना होगा। सो आपके पास यहाँ पे कितने ऑप्शन है, पहला J one M one, J one M two, या फिर J two M one, J two M two, या फिर जे थ्री एम वन और जे थ्री एम टू। यानी आपके पास टोटल सिक्स ऑप्शन है उसे कस्टमर के लिए सर्व करने के लिए। सो, आपके पास थ्री टाइप्स के जूस हैं, थ्री जूसेस और दो टाइप के मिल्क शेक है, दैट इज़ टू मिल्क शेक। तो आप क्या करेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको कितने वेज मिल जाएँगे, देर आर सिक्स वेज। ओके, तो ये, ये है टाइप एंड के लिए, ठीक है। तो जब भी आपको क्वेश्चन में एंड आता है तो आप समझ जाना है कि आपको मल्टीप्लाई करना है, और जब भी क्वेश्चन में ऑप्शन, ऑप्शन रहता है आपके पास, यानी कि और आता है, तो आपको क्या करना है, आपको ऐड करना है, ठीक है। तो आपके पास फाइव वेज हो जाएँगे ऐड करने के लिए, और अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरह से आपको इसमें आपको छः वेज मिल जाएँगे, ठीक है। नाउ हम दूसरा example देखते हैं। सो, इसके लिए आपको एक बात ध्यान में रखना होगा कि जो Combination है, Combination ऑर्डर को फॉलो नहीं करते, that is it doesn't follow order, and permutation order को फॉलो करता है, it follows order. So अगर आपके पास तीन अल्फ़ाबेट है ए बी एंड सी, आपको इनको दो दो के सेट में लिखना है तो आप ले सकते हो A B, A C, B C, ठीक है। तो जो Combination है, Combination का मतलब होता है कि ये ऑर्डर फॉलो नहीं करता है। अगर आप ए बी लिखो चाहे आप बी ए लिखो वो एक ही होगा, यानी कि Combination के लिए आपके पास तीन पॉसिबिलिटी है, ठीक है, ए बी, ए सी और बी सी। ये हो गया Combination के लिए। अगर यही अगर आप इनके दो दो के सेट बना रहे हो परम्यूटेशन में, तो परम्यूटेशन जो है ऑर्डर को फॉलो करता है। दैट्स मीन परम्यूटेशन के लिए अगर आप ए बी लिखोगे तो आपको बी ए भी आपको ले सकते हो, क्योंकि ये दोनों भी डिफरेंट डिफरेंट है, इसका ऑर्डर अलग है, इसका ऑर्डर अलग है और परम्यूटेशन ऑर्डर को फॉलो करता है। सो आप ले सकते हो A B, B A, A C, C A and B C and C B. So दो दो का सेट आप बना रहे हो तीन अल्फ़ाबेट का, Combination में आपको तीन, तीन ऑप्शन मिले, वही परम्यूटेशन में आपको छः ऑप्शन मिले, ठीक है। तो ये जो हो गया है ये है परम्यूटेशन के लिए, ओके। सो आपको यहाँ पे एक ही बात ध्यान में रखना है कि combination doesn't follow order and permutation follows the order.